देखिए, भारतीय जनता पार्टी को शुरू से ही ये कॉन्फिडेंस था कि ये आम आदमी पार्टी और Congress के बीच अलायंस नहीं होने वाली है और ये बड़े खुश थे इस बात से कि इनका अलायंस नहीं होने जा रहा है। पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कि अलायंस की बातचीत, अलायंस की चर्चा काफी अच्छे तरीके से प्रोग्रेस हुई है और लगभग लगभग अलायंस अपने फाइनल प्रारूप में पहुंच गई है। ये सुनते ही भारतीय जनता पार्टी शॉक में आ गई, उनकी सारी जो खुशियां थी वो टूट गई। अब ये आपस में बैठ के अप, अपने पूरे स्ट्रैटेजीज को, पॉलिटिकल स्ट्रैटेजीज को रीडिजाइन किए। इनको रीडिजाइन करने की क्या जरूरत पड़ गई? कई सारे स्टेट्स हैं जिसमें गुजरात भी है, गोवा भी है, दिल्ली भी है, कई सारे स्टेट्स हैं जहां पर इनके जो पॉलिटिकल इक्वेशन थे वो अब खराब हो गए। तो पहले अरविंद केजरीवाल जी को ये गिरफ्तार तो करना ही चाहते थे, बहुत पहले से इनकी तैयारियां चल रही थी, दो साल से तैयारी चल रही थी, लेकिन अभी रिन्यूड पॉलिटिकल सिचुएशन में, नई राजनीतिक परिस्थिति में इन्होंने कहा कि अब ये ED के थ्रू जो ये काम चल रहा था, जो इलीगल नोटिसेस थे, वो काम नहीं कर रहा है। तब अब ये CBI को सामने लेकर आए हैं और अब CBI के माध्यम से माननीय अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट करने की प्लानिंग कर रहे हैं। जैसा कि सौरभ जी ने बताया कि 41 ए सीआरपीसी के तहत उन्होंने अपना प्लान बनाया है और अंदर ही अंदर कई लोगों के माध्यम से यह मैसेज भेज रहे हैं कि आप अलायंस छोड़ दो, अगर आप अलायंस नहीं छोड़ते हो तो केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर लेंगे। मैं इनको एक ही चीज कहना चाहता हूं कि आप अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार तो करने की कोशिश कर रहे हैं और संभव है कि आप गलत तरीके से कर भी लेंगे, लेकिन मुझे लगता है इन्होंने अपने पॉलिटिकल कैलकुलेशन ठीक से किए नहीं है। जिस दिन अगर ये केजरीवाल जी को गिरफ्तार करेंगे, पूरे देश में सुनामी आ जाएगी, सारे वेल मीनिंग अच्छे लोग रोड में आ जाएंगे और इनके सारे पॉलिटिकल कैलकुलेशन जो इनको लग रहा है कि केजरीवाल जी अंदर जाएंगे तो पार्टी टूट जाएगी, ये उल्टा पड़ने वाला है। जो भी इनके पॉलिटिकल पंडित है, मैं ये कहूंगा कि अपना कैलकुलेशन ठीक से करो। पहले दूसरी पार्टियों से तुम्हारा पाला पड़ता रहा होगा, अब तुम्हारा पाला अरविंद केजरीवाल से पड़ा है। तो ये चाहे जो मर्जी धमकी दे दे, ये कह रहे हैं कि अलायंस छोड़ दो या अरेस्ट कर लेंगे, आप कर लो अरेस्ट, करो आप अरेस्ट, क्या दिक्कत है? हम ऐसे अरेस्ट से, ऐसी धमकी से डरने वाले नहीं है। अगर डरते तो हमारे इतने सारे नेता जो आज जेल में हैं, अब तक हम सरेंडर कर दिए होते। हमने हमारी सारे मिनिस्टर, सारे बड़े-बड़े लीडर जेल में हैं, इन्होंने पार्टी को खत्म करने की कोई भी कसर नहीं छोड़ी है। जब हम यहां तक आज तक नहीं डरे, आगे भी डरने वाले नहीं है। हम देश के लिए अलायंस में जा रहे हैं, अलायंस हम अपने पर्सनल गेन के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए नहीं जा रहे, देश के लिए जा रहे हैं। देश के लिए खड़े थे, खड़े रहेंगे, लड़ते रहेंगे और संघर्ष करते रहेंगे।